खबर भीलवारा के सवाईपुर से है जहां कोटरी थानक शेत्र में एक दमपत्ती ने खुद को बैंक कर्मी बताकर लोगों को लाखों रुपे का चूना लगा दिया है मामले की भनक लगने पर पीडितों ने पुलिस में मामला दर्ज करवाया है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि सालर्य गाउं निवासी शंकर लार सुथार और उसकी पतनी लाली देवी ने गाउं के कई लोगों को दोखादड़ी कर लाखों रुपे हडप लिये है इसके बाद ग्रामीनों ने जब वापस पैसे मांगे तो उन्होंने जूटे मुकदमे में फसाने की धमकी भी दी है और फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच कर रही है